स्वागत है सभी साथियों का एक बार पुनः Bharti Vision Classes में। मैं विकास सर आज हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक राजभाषा नियम 1976 लेकर आ गए हैं। यह क्लास जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यहाँ से दो से तीन प्रश्न सभी प्रतियोगी परीक्षा में निश्चित आते हैं। तो यह क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पता है कि आपको कभी-कभी एक या दो नंबर से आप छंट जाते हैं, तो इन टॉपिकों को न छोड़ें, इन्हें इग्नोर ना करें, क्योंकि यहाँ से भी कई बार प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न आते हैं और आप गलत जवाब देकर चले जाते हैं। तो आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। बहुत ही छोटा क्लास है, परंतु इससे जो प्रश्न प्रतियोगी परीक्षा में आते हैं उसे हम आज जरूर देखेंगे। खासकर bihar_stet की जो तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी है उनके लिए तो यह क्लास और भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि पिछले बार 2023 में जब bihar_stet paper 2 की परीक्षा हुई थी उसमें यहाँ से कम से कम 3 से 4 प्रश्न पूछे थे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला आज का यह क्लास। तो जितने भी साथी हैं bihar_stet के अलावा जितने भी साथी हैं जो हिंदी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आज की इस क्लास से आप जुड़ जाएं। चलिए हम क्लास की ओर चलते हैं। राजभाषा नियम 1976 से संबंधित जितने भी एक एक तथ्य हैं सभी तथ्यों को देखेंगे, जहां से प्रतियोगी परीक्षा में प्रश्न कई बार आते हैं। सबसे पहले इसे जान लेते हैं। सबसे पहले राजभाषा अधिनियम बना था, पारित हुआ था 1963 में। इसे फिर क्या किया गया, संशोधित किया गया। संशोधित करके 1967 में इसे संशोधित कर दिया गया और यही आगे चलकर राजभाषा नियम बना 1976, यानी राजभाषा अधिनियम 1976 के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो राजभाषा अधिनियम 1963 में पारित हुआ, संशोधित हुआ 1967 में, अब पुनः राजभाषा नियम 1976 के रूप में पुनः लागू हुआ। तो राजभाषा अधिनियम को ही 28 जून, यानी राजभाषा अधिनियम जो 1963 है, इसी अधिनियम को ही 28 जून 1976 को राजभाषा नियम के नाम से पुनः पारित किया गया। इनमें, इसमें कुल 12 नियम बनाए गए, इसलिए राजभाषा नियम इसका नाम दिया गया, क्योंकि इसमें कुल कितने नियम बनाए गए, तो 12 नियम बनाए गए। अब इसमें कहाँ से प्रश्न आते हैं हम अब चर्चा करेंगे। तो राजभाषा नियम 1976 के अनुसार भारत के विभिन्न राज्यों को, राज्यों की भाषा है ना, राज्यों के यहाँ के पढ़ेंगे तो भारत के विभिन्न राज्यों की भाषा बहुलता के आधार पर केंद्रीय कार्यालयों को तीन वर्गों यानी तीन क्षेत्रों में बांटा गया। अर्थात भारत की जो राजभाषा है, आपको पता होगा कि भारत की 22 राजभाषाएं हैं। अब 22 राजभाषाओं के आधार पर जहां जिस भाषा की बहुलता है उसके आधार पर वहां की जो राजकीय कार्यों के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया गया और उस भाषा के प्रयोग के आधार पर इसे कितने क्षेत्रों में बांटा गया, तो तीन क्षेत्रों में, तीन वर्गों में बांटा गया। यानी केंद्रीय कार्यालयों में प्रयोग के आधार पर, यानी 22 राजभाषाओं में से कुछ ऐसे रहे जहां पर हिंदी भाषा की बहुलता थी तो वहां पर की राजभाषा हिंदी कहलाई। उसी प्रकार अलग अलग जहाँ जिस क्षेत्र में जिस भाषा का प्रचलन अधिक रहा उसी के आधार पर यह नियम बनाया गया, जिसमें केंद्रीय कार्यालयों को तीन वर्गों में बांटा गया। देखिए आगे हम समझेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण यह क्लास होने वाला है, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में कई बार प्रश्न फंसते हैं और आप गलत जवाब देकर आ जाते हैं, क्योंकि आप इस पर ध्यान ही नहीं देते। तो क क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जिस राज्य की राजभाषा हिंदी भाषा को बनाया गया वे सभी राज्य क क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। कितना महत्वपूर्ण याद रखिएगा, क क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन क क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले राज्य वो कौन कौन है, तो जहाँ की राजभाषा हिंदी है, यानी भारत की जो 28 राज्यों में जहाँ की राजभाषा हिंदी है वह राज्य किस या वो राज्य हो या फिर केंद्र शासित प्रदेश हो, तो वहाँ की जहाँ की राजभाषा हिंदी है, यानी जहाँ की राजकीय कार्यों में हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाता है वह क क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। यानी सीधा सीधी कह सकते हैं कि क क्षेत्र के अंतर्गत अंतर्गत वे राज्य और केंद्र शासित राज्य या प्रदेश आते हैं जहाँ की राजभाषा क्या है, तो हिंदी भाषा यानी हिंदी है। अब क क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन है, तो यहाँ देख लीजिए, उत्तर प्रदेश, उत्तरांचल, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, हरियाणा, झारखंड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और अंडमान निकोबार। अब यहाँ अंडमान निकोबार और दिल्ली ये केंद्र शासित प्रदेश हैं भारत के, बाकी राज्य हैं। तो ये जितने भी हैं यहाँ पर, यहाँ की राजभाषा क्या है, तो हिंदी है। याद रखिएगा, ये जितने भी दिए हैं यहाँ की राजभाषा क्या है, हिंदी है। और ये क क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। कई बार परीक्षा में आ जाता है कि इनमें से कौन सा क्षेत्र क क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता, तो तीन ऑप्शन यहाँ से रहेंगे, एक ऑप्शन आपका अलग रहेगा। या तो ऐसा आ सकता है इनमें से कौन सा क्षेत्र है या राज्य है जो क क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो इसमें तीन आपका अलग रहेगा, एक आपका इन्हीं दसों में से रहेगा। तो ये दस ऐसे क्षेत्र हैं झारख भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश जहाँ की राजभाषा क्या है, तो हिंदी है। अब इसको भी याद करने का हम बहुत ही अच्छा ट्रिक दिए हैं ताकि आपको याद हो जाए, क्योंकि दस हैं, अब दस में कभी मिस्टेक भी हो सकता है, तो उसके लिए आपको पूरा रट्टा मारना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ की राजभाषा हिंदी है। अब याद करने का ट्रिक हम लिए हैं, उमराज को बिहाय दीही झारखंड में पिया दीही, उमराज को बिहाय दीही झारखंड में पिया दीही। ये हम ट्रिक निकाले हैं कोशिश करने के लिए ताकि आपको याद हो जाए कहाँ की राजभाषा सिर्फ हिंदी ही है, दूसरा नहीं है, हिंदी मात्र है। यानी जहाँ भारत के जितने भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, केंद्र शासित संघ की संघ हैं, जहाँ की राजभाषा हिंदी है वो वे कौन कौन है, तो उसके याद करने के लिए आपको ट्रिक दे दिए हैं। उमराज को बिहाय दीही झारखंड में पिया दीही। उ से क्या हो जाएगा, उत्तरांचल और उत्तर प्रदेश, म से मध्य प्रदेश, राज से राजस्थान, बी से बिहार, ह से हरियाणा, अ से अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दी से दिल्ली, ही से हिमाचल प्रदेश और झारखंड से तो झारखंड ही होगा। तो जितने भी हैं यहाँ की राजभाषा क्या है? तो यहाँ की राजभाषा हिंदी है। क्या है? हिंदी है। ये ट्रिक जरूर याद रखिएगा, उमराज को बिहाई दी झारखंड में पिया दी। अगर आप याद नहीं कर पाते तो ये ट्रिक भी आप याद रखिएगा तो तुरंत आपके दिमाग में आ जाएगा कि जब परीक्षा में जब प्रश्न आ जाएगा कि इनमें से कौन सा क्षेत्र क क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता, तुरंत आप ट्रिक इस्तेमाल कीजिएगा। उसमें ऑप्शन में आपका जरूर है इन्हीं दसों में से कोई रहेगा, तीन ऑप्शन में रहेगा और एक नहीं रहेगा। तो क क्षेत्र के अंदर अंतर्गत नहीं आता अगर रहेगा तो आप तुरंत ये ट्रिक का इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि इनमें से कौन है जो क क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। तो इस ट्रिक के माध्यम से आप जान सकेंगे कि किन किन राज्यों में या केंद्र शासित प्रदेशों की राजभाषा क्या है, तो हिंदी है। ये ट्रिक के माध्यम से ही आप जान सकते हैं। तो कुल मिलाकर क क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन से राज्य आएंगे जहां की राजभाषा क्या है, तो हिंदी है। अब ख क्षेत्र की ओर चलते हैं। क क्षेत्र, ख क्षेत्र में क्या है, जहां की राजभाषा हिंदी न होने के बावजूद भी, यानी जहां की राजभाषा हिंदी न होने के बावजूद भी वहां के लोग हिंदी भाषा का अच्छा ज्ञान रखते हैं। यानी ख क्षेत्र के अंतर्गत उन राज्यों को या उन उन केंद्र शासित प्रदेशों को रखा गया जहां की राजभाषा हिंदी तो नहीं है, परंतु वहां के लोग हिंदी भाषा का अच्छा ज्ञान रखते हैं। अब ख क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले कौन कौन से राज्य और केंद्र शासित राज्य हैं, तो गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, और पंजाब की राजधानी तो पंजाब की चंडीगढ़ शायद राजधानी भी है, हरियाणा की भी है। तो गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब तथा चंडीगढ़ और दमन और दीव तथा दादरा एवं नगर हवेली, यानी दमन और दीव तथा दादरा एवं नगर हवेली। तो ये चार ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ की राजभाषा हिंदी तो नहीं है, परंतु ये लोग हिंदी का बहुत ही अच्छा ज्ञान मतलब जानकारी रखते हैं, इन्हें जानकारी है, ये हिंदी बोल भी लेते हैं, फिर भी यहाँ की राजभाषा हिंदी नहीं है। अब इसे भी याद करने का हम ट्रिक निकालने का कोशिश किए हैं। कैसे याद करना है? पंगुदा महाचंडी, पंगुदा महाचंडी, पंगुदा महाचंडी। पंग से पंजाब, गु से गुजरात, दा से दादरा एवं नगर हवेली, महा से महाराष्ट्र और चंडी से चंडीगढ़। इससे क्या हो जाएगा, आपको याद हो जाएगा कि जब आपको याद आएगा ख क्षेत्र के अंतर्गत याद करने का ये ट्रिक है पंगुदा महाचंडी, पंगुदा महाचंडी। अब याद रखिएगा ख क्षेत्र में पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, यहाँ की जो राजभाषा है तो पंजाब की राजभाषा पंजाबी है। कितना आसान है, पंजाब का पंजाबी, मतलब ये नहीं कि आपको दूसरा पंजाब है पंजाब से पंजाबी हो गया। गुजरात का गुजराती, महाराष्ट्र का मराठी, यानी पंजाब का राजभाषा पंजाबी, गुजरात का गुजराती, महाराष्ट्र का मराठी। तो याद हो जाएगा आराम से आपको। तो ये ट्रिक हो गया इस ख क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जितने भी क्षेत्र हैं, पंगु महा पंगु दा महाचंडी से, पंग से पंजाब, गु से गुजरात, दा से दादरा एवं नगर हवेली यानी दमन और दीव, दादरा एवं नगर हवेली, महा से महाराष्ट्र और चंडी से चंडीगढ़। तो ये सब ख क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। क क्षेत्र का ट्रिक आपको दे ही दिए, उमराज को बिहार दी, झारखंड में पिया दी। इससे क्या हो जाएगा आपको क क्षेत्र के अंतर्गत जितने भी राज्य हैं इस ट्रिक के माध्यम से आपको दिमाग में तुरंत आ जाएंगे। और ख क्षेत्र का भी ट्रिक दे दिए। अब बचे हुए जितने भी राज्य और केंद्र शासित राज्य हैं वे सभी किस में आ जाएंगे, तो ग क्षेत्र में आ जाएंगे। अब इसके लिए याद करने का कोई ट्रिक नहीं, अगर आपको पता है पहला और दूसरा का ट्रिक आपको मालूम है, अब जो बच गया वो कहाँ चला जाएगा आपका, तो ग क्षेत्र के अंतर्गत चला जाएगा। अब ग क्षेत्र के अंतर्गत वे राज्य एवं केंद्र शासित राज्य आते हैं जहाँ की राजभाषा हिंदी ना होकर, यानी जहाँ की राजभाषा हिंदी ना होकर वहाँ की क्षेत्रीय भाषा होती, याद रखिएगा। ग क्षेत्र के अंतर्गत वे राज्य एवं केंद्र शासित राज्य आते हैं जहाँ की राजभाषा हिंदी ना होकर क्या होती है, तो राजभाषा हिंदी ना होकर वहाँ की क्षेत्रीय भाषा होती है, यानी अर्थात वहाँ के लोग जो क्षेत्रीय भाषा के रूप में जिस भाषा का बोलचाल करते हैं, यानी जिस भाषा का प्रयोग करते हैं, उसी भाषा को वहाँ का राजभाषा बनाया गया। अब ग क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जो राज्य हैं या केंद्र शासित राज्य हैं वो सभी यहाँ पर दिए हुए हैं। तो देखिए उड़ीसा, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, असम, मणिपुर, मिजोरम। अब देखिए राजभाषा भी आप आराम से याद कर लेंगे। ओडिशा का ओडिया, तमिलनाडु का तमिल, तेलंगाना का तेलुगु, आंध्र प्रदेश का तेलुगु। थोड़ा सा आंध्र प्रदेश याद करने में थोड़ा सा दिक्कत हुआ, तेलंगाना का तेलुगु, त से तेलुगु, तेलंगाना त से तेलुगु हो गया। तमिलनाडु का तमिल है, देखिए एकदम आराम से आपको याद हो जाएगा राजभाषा इसका। उड़ीसा का ओडिया आराम से आप याद कर लेंगे अगर, क्योंकि आप एक बार पढ़ लेंगे तब परीक्षा में आने के बाद तुरंत जान लेंगे। पश्चिम बंगाल का तो सभी जानते हैं, बांग्ला भाषा वहाँ की है। असम का असमिया, मणिपुर का मणिपुरी, मिजोरम का मिजो। देखिए सब इजी है, यानी आप आराम से जान लेंगे, परीक्षा में आप जान लेंगे, ये सब इजी है, इसे आप जान लेंगे कि कहाँ की राजभाषा क्या है। और भी है जिसे जहाँ पर आपको दिक्कत होगा वो आपको हम बता रहे हैं। अब यहाँ देखिए मेघालय, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, याद रखिएगा मेघालय, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश ये तीन ऐसे राज्य हैं जहाँ की राजभाषा अंग्रेजी है।
ये भी परीक्षा में, यहाँ से भी परीक्षा में आ चुका है। bihar_stet 2023 की जो परीक्षा हुई थी उसमें ये प्रश्न आ गया था। तो मेघालय याद रखिएगा, भारत के जितने भी राज्य हैं उन राज्यों में मेघालय, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, यहाँ की राजभाषा क्या है? अंग्रेजी है। अब यहाँ देखिए कुछ जिसे हमको याद करना अनिवार्य रहेगा, इसे आपको रट लेना होगा। केरल का क्या है तो मलयालम है, कर्नाटक का क्या है तो कन्नड़ है, त्रिपुरा का क्या है तो बांग्ला है, और गोवा का क्या है तो कोंकणी है। इसे यह जो है इसे आपको याद करना होगा, क्योंकि ये इसमें कोई मतलब ट्रिक या कुछ काम नहीं करेगा। गोवा का गो से नहीं है, यह को से है, कोंकणी है। त्रिपुरा का त्रि से नहीं है, बांग्ला हो जाता है त्रिपुरा का। अब देखिए ऐसा है कि पश्चिम बंगाल से सटा हुआ है त्रिपुरा, इसलिए लगभग इसी का प्रभाव है। कर्नाटक का चलिए कर्नाटक का कन्नड़ हो गया, क से कर्नाटक, क से कन्नड़। और केरल का देखिए, केरल का के से तो नहीं है, केरल का मलयालम राजभाषा है। तो जितने भी भारत के जितने भी राज्य हैं सभी के राजभाषा भी हम जान लिए। तो इस राजभाषा को जानने का हम कैसे पता कर लिए, क्योंकि क क्षेत्र के अंतर्गत जितने भी राज्य आए वहाँ की राजभाषा क्या थी, हिंदी। अब उसका याद करने का ट्रिक बता दिए, जिससे आपको पता चल गया कौन कौन से राज्यों में राज्यों की राजभाषा क्या है, तो ए, हिंदी है। उसके बाद हम ख क्षेत्र में आपको बता दिए कि वहाँ के लोग हिंदी जानते परंतु वहाँ की भाषा हिंदी नहीं है, लेकिन इसको भी आप आराम से आप याद कर लिए किस प्रकार। तो ख क्षेत्र के याद करने का ट्रिक है पंगु दा महाचंडी। तो पंगु से पंजाब, पंजाब की राजभाषा पंजाबी है, गुजरात की राजभाषा गुजराती है। उसके बाद महाराष्ट्र की राजभाषा क्या है तो मराठी है, ये आप जान गए। उसके बाद यहाँ ग क्षेत्र में जितने भी बच गए राज्य सभी ग क्षेत्र के अंतर्गत आ जाते हैं। अब इसमें भी याद कर सकते हैं राजभाषा आराम से। ओडिशा का ओडिया, तमिलनाडु का तमिल, तेलंगाना का तेलुगु, आंध्र प्रदेश का तेलुगु। देखिएगा आंध्र प्रदेश का भी आपको याद करना होगा, आंध्र प्रदेश का भी क्या होता है तो तेलुगु होता है। तो तेलंगाना आंध्र प्रदेश दोनों एक प्रकार से पड़ोसी राज्य हैं, जिसके कारण प्रभाव है भाषा का। अब पश्चिम बंगाल का बांग्ला, असम का असमिया, मणिपुर का मणिपुरी, मिजोरम का मिजो, तो ये सब तो आराम से आप याद कर सकते हैं। जहां आपको याद करना है राजभाषा कौन सा तो याद रखिएगा अंग्रेजी किसका किसका ये आप याद रखिएगा, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ये तीन का क्या है तो अंग्रेजी है। और बचा हुआ जो इधर केरल, कर्नाटक, त्रिपुरा, गोवा, इसे भी आपको याद कर लेना होगा। केरल का मलयालम होता है, कर्नाटक का कन्नड़ होता है, त्रिपुरा का भी बांग्ला होता है, और गोवा का कोंकणी होता है। देखिए गोवा वाला भी पूछा था 2023 की परीक्षा में, गोवा का पूछा था, त्रिपुरा का भी पूछा था। देखिए सारा प्रश्न यहाँ से आ चुका है bihar_stet जो 2023 में परीक्षा हुई थी पेपर टू की। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये आपके लिए यह क्लास, क्योंकि यहाँ से निश्चित है दो से तीन प्रश्न bihar_stet की परीक्षा में निश्चित फंसने वाले। अब राजभाषा नियम को पुनः उन्नीस सौ सतासी में, 2007 में, 2011 में भी संशोधित किया गया, इसे भी आप याद रखिएगा। कब कब संशोधित किया गया है राजभाषा नियम को भी, उन्नीस में, 2007 में और 2011 में। अब राजभाषा नियम कहाँ से है, तो याद रखिएगा राजभाषा नियम जो है राजभाषा अधिनियम से चला, जो उन्नीस में इसकी शुरुआत हुई। उन्नीस सौ तिरसठ के बाद इसमें संशोधित अधिनियम आया उन्नीस सौ सड़सठ में। अब इसी नियम का नवीन स्वरूप कह सकते हैं राजभाषा नियम से उन्नीस सौ छिहत्तर में आया, जिसमें कुल बारह नियम बनाए गए। और राजभाषा नियम के अनुसार भारत के जो राजभाषा संबंधित जितने भी क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों को तीन वर्गों में बांटा गया, क क्षेत्र, ख क्षेत्र और ग क्षेत्र, जिसको हम आपको अभी बता चुके हैं। आप ट्रिक के माध्यम से याद कर लेना, या फिर आप अगर रटना चाहते हैं, दिमाग में हमेशा के लिए बैठाना चाहते हैं, तो आप आपको रटना भी होगा या फिर ट्रिक से आप तुरंत जान लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि यह क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, खासकर bihar_stet की जो तैयारी कर रहे हैं विद्यार्थी, उनके लिए यह क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। परीक्षा आपको पता है कि बारह और तेरह तारीख को होने वाली है, तो ज़्यादा दिन तो परीक्षा का समय बचा हुआ नहीं है, तो आप इसे रट कर जाएं। देखिएगा यहाँ से दो से तीन प्रश्न निश्चित आपको मिलेंगे, ताकि यह क्लास हम जो लाए हैं इस क्लास को इसी उद्देश्य से लाए थे, ताकि आपका यहाँ से जो प्रश्न bihar_stet की परीक्षा में आने वाली है वो प्रश्न में आपको कहीं कोई कन्फ्यूजन ना हो, आप सही जवाब देकर आएँ। चलिए तब तक के लिए सभी को धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। और जितने भी विद्यार्थी हैं, चाहे झारखंड के, बिहार के या भारत के किसी भी राज्य के विद्यार्थी हैं, अगर आप हिंदी साहित्य का इतिहास की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह चैनल Bharti Vision Classes बहुत ही महत्वपूर्ण है, जहां से आप पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं, साथ ही साथ क्लास की भी सुविधा है और बेहतरीन क्लास हम लेकर आते हैं। परीक्षा की दृष्टि से जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य होते हैं उसे हम आपके सम्मुख लेकर आते हैं।